नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, कल जो कैबिनेट बैठक हुई थी उसके जो है बड़े फैसले जो है कल देर शाम को आए थे, जिस कारण जो है वीडियो अपलोड नहीं हो पाई थी। तो अभी जो है मैं जानकारी देने वाला हूं कि कैबिनेट बैठक में कौन-कौन से बड़े फैसलों की जो है मोहर लगी है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं हिमाचल कैबिनेट डिसीजन, प्रवक्ताओं के जो है 530 पद भरने की मंजूरी, एटिक को माना जाएगा मंजिल, जाने बड़े फैसले। तो मंत्रिमंडल ने सीधी भर्ती के माध्यम से विभिन्न विषयों के जो है प्रवक्ताओं स्कूल न्यू के 530 पद भरने का निर्णय लिया गया। मंत्रिमंडल ने निर्धारित वेतन पर जो है भर्ती के लिए भर्ती एवं पदोन्नति नियमावली के नियम चार एवं नियम पंद्रह ए के तहत उपयुक्त संशोधन के प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान की। तो हिमाचल प्रदेश में अब एटिक को मंजिल माना जाएगा। प्रदेश कैबिनेट की बैठक में भवन की एटिक मंजिल की ऊंचाई तीन दशमलव जीरो पाँच मीटर यानी दस फीट से ज़्यादा करने को जो है मंजूरी दी गई है। इससे जो है राज्य में लाखों भवन मालिकों को फायदा होगा। अब पुराने भवनों की जो है एटिक मंजिलें भी नियमित होंगी। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू की जो है अध्यक्षता में गुरुवार को सचिवालय में हुई कैबिनेट बैठक में आम जनता की सुविधा के लिए एटिक फ्लोर को रहने योग्य बनाने के लिए जो है हिमाचल प्रदेश नगर एवं ग्राम योजना नियम 2014 में संशोधन को जो है स्वीकृति दी। कैबिनेट ने निर्णय लिया कि इससे एल्यूमीनियम, प्लास्टिक और लेड यानी शीशे पर पहली बार 50 पैसे प्रति किलो की दर से अतिरिक्त वस्तु कर लगेगा। पहले ये उत्पाद इस कर से बाहर थे। ओपीएस के जो है एसओपी को जो है सैद्धांतिक मंजूरी। तो कैबिनेट बैठक में जो है पुरानी पेंशन स्कीम यानी ओपीएस के एसओपी को सैद्धांतिक मंजूरी दे दी गई है। मई से सरकारी कर्मचारियों के वेतन से एनपीएस का शेयर नहीं कटेगा। छत्तीसगढ़ और राजस्थान दोनों राज्य की योजनाओं का अध्ययन कर जो है ओपीएस के एसओपी के ड्राफ्ट पर चर्चा हुई। जल्द ही इसकी अधिसूचना जारी करने का भी फैसला किया गया है। ड्रग्स और कॉस्मेटिक उत्पाद तैयार करने वाली कंपनियों की सालाना फीस बढ़ाकर डेढ़ लाख की। तो कैबिनेट ने हिमाचल प्रदेश नशीली दवाएं एवं मादक पदार्थ नियम उन्नीस सौ उनानवे के नियम पचास में संशोधन करने का निर्णय लिया है। फार्मास्यूटिकल यूनिट्स या मेडिकल यूनिटों के लिए एम डी छः लाइसेंस होता है। इसके तहत राजस्व बढ़ाने की दिशा में उठाए इस कदम से अब वार्षिक लाइसेंस शुल्क डेढ़ लाख रुपए होगा। पैराफीटर और बहुउद्देशीय कार्यकर्ताओं की अनुबंध जैसी बेहतरीन नीति से होंगी नियुक्तियां। तो हिमाचल प्रदेश कैबिनेट ने जो है अनुबंध सेवा की अवधि एवं वेतन को जो है समय समय पर अधिसूचित करने के लिए मंजूरी दी है। इसमें पैराफीटर, बहुउद्देशीय कार्यकर्ताओं की अनुबंध जैसी बेहतरीन नियुक्ति से जो है नियुक्तियां की जाएंगी। विभाग अपने अपने स्तर पर भर्तियां कर पाएंगे, लेकिन ये भर्ती प्रक्रिया ऐसी होगी जिससे कर्मचारियों को भविष्य में अनुबंध पर लाने या नियमित करने से संबंधित कोई खास परेशानी नहीं होगी। लेक्चरर स्कूल न्यू के जो है 530 पद लोक सेवा आयोग के माध्यम से भरे जाएंगे। तो विभिन्न विषयों के लेक्चरर स्कूल के न्यू के पद जो है 530 पद सीधी भर्ती से भरने का निर्णय लिया है। ये पद राज्य लोक सेवा आयोग के माध्यम से भरे जाएँगे। पुलिस उपाधीक्षकों के दो पद नियमित आधार पर भरेंगे। तो कैबिनेट ने हिमाचल प्रदेश प्रशासनिक सेवा संयुक्त प्रतियोगी परीक्षाओं के माध्यम से सीधी भर्ती के आधार पर पुलिस अधीक्षकों के जो है दो पदों को नियमित आधार पर भरने को स्वीकृति दी है। इसके अलावा टाउन एंड कंट्री प्लानिंग विभाग में बड़ोग वाले भाग में निर्माण हो रहा था। बड़ोग में निर्माण वाले क्षेत्र को भी बढ़ाया गया है। एटिक का साइज़ बढ़ाने से आचार संहिता और एनजीटी के आदेशों की अवहेलना भारद्वाज। तो सुक्खू सरकार की ओर से कैबिनेट में एटिक का साइज़ बढ़ाए जाने के फैसले को लेकर भाजपा ने सवाल उठाने शुरू कर दिए हैं। तो दोस्तों, ये थे कैबिनेट के जो है बड़े फैसले। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि उन तक भी ये वीडियो पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।